आपे अरुआ के दिए भारत पकिस्तान के आपसी रिस्तों में तनाव के बीच आने देसों ने भी रिस्तों की इस खटास में दखल देना सुरू कर दिया है खबर है की रिष्टों में तनाव के बीच भारत के साथ संभावित यूद के लिए तूर्की पाकिस्तान जंगी जहाज मुहया करा रहा है मिडिया की खबरों के अनुसार भारत के साथ जंग के लिए पाकिस्तानी nevsena अपनी सामरीक और यूदधक ताकत को बढ़ाने के तयारी कर चुकी है तूर्की की सरकारी कमपनी पाकिस्तानी nevsena के लिए कराची में मैगनम कलास की करवेंट का निर्बान कर रही है बता दे कि इस योद पोता को 2023 में पकिस्तानी नौसेना में सामिलित किया जा सकता है माद दुरगा की अराधना में लिन हुए सियम हमंत सुरेन सार्दिय नौरात्र के नौवे दीन महा नौमी के अउसर पर मुख मंत्री हमंसुरेन मुख मंत्री आवास इस्थीत मंदीर में अपने परिवार संग पुजा आजना किये इस अउसर पर कुमारी कन्याओ को जहां भी भोजन करा है आई माद दुरगास से जहारखन वासियों की खुशाली की कामना भी किये दूसरी ओर चत्रा के इट खोरी ज्थित माँ भद्रकाली मंदीर में सर्धालों की भीड रही हवन के बाद कलसको भी सर्चित किया गया जहारखन के स्वास्त विभाग में 847 पदो पर भरती स्वास्त विभाग ने 847 विभीन पदो के लिए बाहली निकाली है जहारखन रूरर हेल्थ मीशन सुसाइटी में आयूस चिकित सक्वा पवलिक हेल्थ मैनेजर सहीत विभीन पदो पर भाली अनुबंद अधारित होगी बता दे कि इसके लिए आवेदन जमा करने की अमतिम 37 नौवंबर तक है बता दे कि अमतिम रूप से चयन लिखित परिक्षा सक्षतकार के माध्यम से होगा एक बर्स के लिए अनुबंद परिया पहली होगी कक्षा आठ का पवलिक परिक्षा जहरखन में आठवी कक्षा की बोड परिक्षा फरवरी 2021 में होगी जहरखन एकेडवी कॉंसिल जैक ने इसकी त्यारी सुरू कर दिया है परिक्षाओ को लेकर नौवंबर में ओनलाइन पंजियन का कारे सुरू किया जाएगा बता दे कि इसको लेकर जहरखन एकेडवी कॉंसिल ने सभी जीला सिक्षा पता अधिकारी से 20 अक्टूबर तक विद्यार्थियों की संख्या उपलब्त कराने को कहा था पर अब तक अधिकतर जीलों ने विद्यार्थियों की संख्या नहीं भेजा है प्याज की कीमत में तेजी स्टोक लिमिट ताए प्याज की कीमतों में आई तेजी ने आम लोगों के होस उड़ा दिये हैं राजे में प्याज 70 रुपे प्रती किलो तक विक रहा है हलाकि जमाख खोरी पर रोक लगाने के लिए केंदर सरकार द्वारा थोक ब्यापारियों के लिए 25 टन और खुद्रा ब्यापारियों के लिए 2 टन प्याज का स्टोक लिमिट ताए कर दिया है उधर थोक ब्यापारी प्याज की कीमत और बढ़ने की संभवना जतार है हैं उनका काना है कि किसी भी चीज की आवक कम होने पर सोतक कीमते बढ़ने लगेंगी थोक ब्यापारी ओका साफ काना है कि प्याज पर स्टोक लिमिट तै नहीं की जाए मुर्ती भी सर्जन के 48 गंटे में जल स्रोत से परतिमा बाहर निकालेगा निगाम दुरगा पूजा पर होने वाली मुर्ती भी सर्जन को लेकर केंद्रिये परदूसन नियंतरन बोड ने नई गयलें जारी कर दी है नगर निगम को भी पत्र भेज कर इस दिशा निदेश का परण कराने को कहा गया है इसमें कहा गया है कि देवी देवताव के मुर्तीयों के भी सर्जन के लिए जल स्रोत के एक कोने पर जलकुंड बनाया जाए इस जलकुंड को लाल फिता और बाश से घेरा जाए मुर्तियों को भी सर्जन के 48 गंटे के अंदर मुर्तियों को जल सुरत से निकालने का निदेश दिया गया है राची से गुमला पिक्निक मनाने गए तीन बचे नदी में बहे एक की मौत मान आमी पर गुमला में एक दुखत घटना हुई है नदी की तेजधार में बहने से एक बचे की मौत हो गई बता दे कि अने दो लपता है हलाकी बाद में एक अने बच्चों को खोज निकाला गया है बताया गया है कि राची के नामकुम से गुमला जीला के बसिया परखन के परटन अस्थाल में रभिवार को एक परिवार पिक्निक मनाने आये थे यहाँ परिवार के तीन बचे नहाने के लिए दक्षिनी कोईल नदी गये थे नहाने के दवरान तीनों नदी की तेजार में भागा है आज 26 अक्टूबर को ड्राइड डे पूरे जार्खन में बंद रहेंगी सराब की दुकाने 26 अक्टूबर 2020 स्वमवार को रांची जीला सहीद पूरे जार्खन में ड्राइड डे घोसित किया गया है बता दे कि आज रांची जीला और जार्खन के सभी जगोपर सभी सराब की दुकाने बंद रहेंगी उपायूक सो जीला दंडा अधिकारी रांची छवी रंजन ने संबंदित बिभाग के पता अधिकारियों को निर्देशित किया है कि वे इस आदेश का पानन अनिवारे रूप से करवाना सुनिशित करेंगे अगर इस दिन कहीं पर भी अबएद वबएद तरीके से सराब की विक्री होती है तो करवाई करें पलामू पुलिस ने इंटर स्टेट गैंग के न अपराधी को गिरफतार किया है पलामू पुलिस को रभीवार को एक बड़ी सफलता मिली है सदर संदीप कुमार गुपता ने बताया कि इंटर स्टेट गैंग के न अपराधी गिरफतार किये गए है इनकी गिरफतारी जार पलामो जिल्या के कई छेत्रों में चोरी और लूट की कई घटनाओं को अंजाम दिया गया है। की जीत का महापरव है। महाद दुरगा हर किसी की मनुकमना पूरी करती है। जार्खन में कुल संक्रमीतों संख्या 99,686 है जबकि 92,970 लोग स्वास्थ हुए और 866 की मिरती हो गई। जार्खन में एक्टिव केस अंठावन सो चो वालीस बचे हैं। भारत में कुल संक्रमीतों संख्या 89,950 है जबकि एक्टार लाग 33,994 लोग स्वास्थ हुए और एक लाग 39,930 की मिरती हो गई। भारत में नएकेस 45,65 मिले हैं जबकि 58,181 लोग स्वास्थ भी हुए हैं। नमबर बाद भी गरीबों को फिरी में मिलता रहेगा अनाज सरकार जल्द कर सकती है एलान। रही है कि गरीब परिवारों को आर्थिक सहतर परदान करने की आखरी तारीक को बढ़ा कर मार्च 2021 किया जा सकता है। IPL 2020 के प्ले आफ और फाइनल का सेडियूल जारी। IPL 2020 के प्ले आफ और फाइनल का सेडियूल बी सी सी आई ने जारी कर दिया है। वाला क्वाली फाइर और फाइनल दुबाई में होगा जबकि बागी दो प्ले आफ मैच अबुआ धाबी में खेला जाएगा। भारतिय क्रिकेट बोर्ड ने रभिवार को इसका एलान किया है। के लिए सिलाई पर्सेक्षन केंद्र के अस्थापना की गई। बता दे कि इस पर्सेक्षन केंद्र में महिलाओं के रानी की भी विवस्ता की गई है। ताकि दूर द्राज से आने वाली महिला यहां कुछ दिन रहाकर सिलाई का उचित पर्सेक्षन ले सके। इसके साथ ही राज सवासांसद महेश पोदार के स्वयोग से पहले से सिलाई का पर्चिक्षन प्राप्त कर चुकी महिलाओं को सिलाई मसीन बित्रत की गई राची विश्व बिद्याले में 29 अक्टूबर से असना तक फाइनल इयर की परिक्षा सुरू होगी बतादे की परिक्षा के साथ-साथ मुल्यांकन कार्य भी सुरू कर दिया जाएगा ताकि रियर्ट जल्द जारी हो सके जैक ने मदार्शा माधमा वा इंटरमेडियर्ट वोकेशनल परिक्षा 2020 की त्यारी पूरी कर ली है सभी जीला को अवस्यक परिक्षा समागिरी भेज दी गई है बता दे की तीनों परिक्षा 28 अक्टूबर से सुरू होगी जार्खन में डिजिटल टांजेक्षन और क्यू आर कोड सुविधा वाले पेमेंट करने वालों की संख्या करीव सैतिस लाग से भी ज्यादा पहुँच चुका है CMPDI में ऑनलाइन पेंटिंग वा क्वीज कंपटिशन 27 अक्टूबर से 2 नुवंबर तक मनाया जाएगा जिसमें राची जिला के किसी भी स्कूल के चात्र जो काक्षा 8-12 तक क्यों भाग ले सकते हैं पूर्वकेंद्रिय मंत्री दिलीप राय की साजा पर आज 26 अक्टूबर को आ सकता है फैसला बता दे कि कोईला घोटाले मामले में दोसी ठार आये गए थे धान्यवाद यदि आप चनल पनौए हो तो चनल को सब्स्राइब कर बगर कर अपने दोस्तों सेर करें सासी साथ आप हमें आपना फीड़वेक अवसे दे थाइंक यू